क्योंकि इस मैं खुशिरू आपका स्वागत करती हूँ आकबारबानी गौसम में अकांग्शा को बहुत बुरा लगा है क्योंकि अभिशेक जो है उनसे बात नहीं कर रहे अकांग्शा जो है जिया को कहती हूँ नजर आई है कि भई मुझे अभिशेक से बात करनी है और उससे माफी मांगनी है उससे पहले अकांग्शा ने ज़ो है जादा तर actually मैं अभिशेक से बात करने की कोशिश की और बहुत ही अच्छी बात की जो कि बहुत ही अच्छा है हाला कि अकांग्शा जो है जो की चीजे कर रही है अगर वो अपना natural face सामने लेके आ जाए अभी तो मुझे भी लगता है कि अकांग्शा वो चीज नहीं कर रही है जो actually में वो है क्योंकि जब से अभिशेक के साथ अकांग्शा ने ये सब चीजे किया है मुझे काफिस जदा मतलब की जीप सा अटपटा सा लग रहा है कि ऐसे कैसे हो सकता है कि एकदम फोकस रहने वाली लड़की इतनी ज़रा स्ट्रॉंग हर एक बात पर एकदम तरीके से सही से जवाब देने वाली लड़की वो कैसे डम जैसा रियक्शन दे सकती है डम जैसा कर सकती है वो मुझे भी मले काफिस जदा हैरानी हुई थी तो अभिशेक अभी माफ करेंगे अभिशेक के पास जाके बहुत अच्छी बात किया कांगशा ने कि भाई देखो जो हो गया हो गया अभी जो है हम लोग अभी एक टीम होके हमें खेलना है अभी एक्चुली में बिग बॉस ने जो गेम खेलनी थी वो तो खेली दिये इन लोगों को अलग कर दिया है बट अभी एक यूनिटी में ये गेम खेल पाएंगे ये नहीं खेल पाएंगे ये देखना काफिजा इंट्रस्टिंग रहेगा हम आप तक हरीक अपडेट पहुंचाते रहेंगे पर अकांगशा के बारे में क्या है आपका विचार और मुझे जरूर बताए कि अकांगशा ने अगर माफी मांगी तो क्या आप इशेक माफ करेंगे या करना चाहिए आप ही मुझे बताएए इसी के साथ मैं लेती हूँ जाज़त नमस्शकार